दसा माता ब्रत कथा दसा माता ब्रत की प्रामारी कथा के अंसार प्राचीन समय में राजा नन और दम्यंती रानी जुक पूर्वक राज करते थे उनके दो पुत्र थे उनके राज में प्रजा सुखी और संपन्न थी एक दिन की बात है कि उस दिन होली दसा थी एक ब्रम्हारी राज महर में आई और रानी से कहा दसा का डोरा ले लो बीच में दासी बोली हां रानी साहिबा आज के दिन सभी सुहागिन महिलाएं दसा माता की पूजन और ब्रत करती हैं तथा इस डोरे की पूज़ा करके गले में बाधती है जिससे अपने घर में सुख सम रिद्धी आती है अतह रानी ने ब्रह्मारी से डोरा ले लिया और विधी अनुसार पूजन करके गले में बाध दिया कुछ दिनों के बाद राजा नल ने दम्यंती के गले में डोरा बाधा हुआ देखा राजा ने पूछा इतने सोने के गहने पहनने के बाद भी आपने यह डोरा क्यों पहना राणी कुछ कहती इसके पहले ही राजा ने डोरे को तोड़ कर जमीन पर फेग दिया राणी ने उस डोरे को जमीन से उठा लिया और राजा से कहाया तो दस माता का डोरा है आपने उनका अपमान करके अच्छा नहीं किया जब रात्री में राजा सो रहे थे तब दसा माता स्वप्न में बुढिया के रूप में आई और राजा से कहा है राजा तेरी अच्छी दसा जा रही है और बुरी दसा आ रही है तुने मेरा अपमान करने अच्छा नहीं किया ऐसा कहकर बुडिया दसा माता अंतर ध्यान हो गई अब जैसे तैसे दिन बीटे गए वैसे वैसे कुछ ही दिनों में राजा के ठाट बार हाथी गोडे लाव लसकर धन धान सुक सांती सब कुछ नश्ठोने लए अब तो भूख राजा ने कहा मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाओंगी जिस प्रकार आप रहेंगे उसी प्रकार मैं भी आपके साथ रहूंगी तब राजा ने कहा अपने देश को छोड़ कर दूसरे देश में चलें वहां जो भी काम मिल जाएगा वही काम कर लेंगे इस प्रकार नल द पर छोड़ दिया आगे चले तो रास्ते में राजा के मित्र का गाउं आया राजा ने रानी से कहा चलो हमारे मित्र के घर चले मित्र के घर पहुचने पर उनका खुब आदर सतकार हुआ और पक्वान बना कर भोजन कराया मित्र ने अपने सयन कच्छ में सुलाया उसी कमरे में मोर की आकरिती की खूटी पर मित्र की पत्निक का हीरो जड़ा की इमती हार तंगा था मर्ध राती में राणी की नीद खूली तो उन्हों ने देखा की वह बेजान खुटी हार को निगल रही है यह देकर राणी ने तुरंत राजा को जगा कर दिखाया और दोनों ने विचार किया की सुबह होने पर मित्र के पोछने पर क्या जबाब देंगे अता यहां से इसी समय चले जाना चाहिए राजा रानी दोनों राती को ही वहां से चल दिये सुबह होने पर मित्र की पत्नी ने खुटी पर अपना हार देखा हार वहां नहीं था तब उसने अपने पती से कहा तुम्हारे मित्र कैसे हैं जो मेरा हार चुरा का रात्री में ही भाग गए हैं मित्र ने अपनी पत्नी को समझाया कि मेरा मित्र कदाप ऐसा नहीं कर सकता धीरज रखो किपया उसे चोर मत कहो आगे चलने पर राजा नल की बहन का गाम आया राजा ने बहन के घर खबर पहुचाई कि तुम्हारे भाई भाउजाई आये हुए हैं खबर देने वाले से बहन ने पूछा उनके हाल चाल कैसे हैं वह बोला दोनों अकेले हैं पैदल ही आये हैं तथा वे दुखी हाल में हैं इतनी बात सुनकर बहन थाली में कादा रोटी रखकर भया भाभी से मिनने आई राजा ने तो अपनी हिस्से का खा लिया परंतु रानी ने जमीन में गाड़ दिया चलते चलते एक नदी में नी राजा ने नदी में से मचलिया निकाल कर राजा ने सोचा की राणी बिचार करेगी की राजा तो भोजन करके आ गया और मेरे लिए कुछ भी नहीं लाया उधर राणी मचलिया भूजने लगी तो दुरभाग से सभी मचलिया जीवी ठोकर नदी में चले गए राणी उदास होकर सोचने लगी की राजा पूचेंगे और सोचेंगे की सारी मचलिया खुद खा गए जब राजा आये तो मन ही मन समझ गए और वहाँ से आगे चल दिये चलते चलते राणी की मायके का गाउँ आया राजा ने कहा तुम अपने मायके चली जाओं वहाँ दासी का कोई भी काम कर लेना मैं इसी गाउं में कहीं नवकर हो जाओंगा इस प्रकारानी महल में दासी का काम करने लगी और राजा तेली के खाने पर काम करने लगा दोनों को काम करते बहुत दिन हो गए जब होली दसा का दिन आया तब सभी रानियों ने सिर धो कर असनान किया दासी ने भी असनान किया दासी ने रानियों का सिर गुथा तो राज माता ने कहा मैं भी तेरा सिर गुथ दूँ ऐसा कहका राज माता जब दासी का सिर गुथ ही रही थी तब उन्होंने दासी के सिर मे पद्द देखा या देखकर राज माता की आखें भराई और उनकी आखों से आशू की बूदे गिरी आशू जब दासी की पीठ पर गिरे तो दासी ने पूछा आप क्यों रो रही हो राज माता ने कहा तेरे जैसी मेरी भी बेटी है जिसके सिर में भी पद्ध था तेरे सिर में भी पद्ध है यह देखकर मुझे उसकी याद आई गई तब दासी ने कहा मैं ही आपकी बेटी हूँ दसा माता के कोप से मेरे बुरे दिन चल रहे हैं इसलिए यहाँ चली आई माता ने कहा बेटी तूने यह बात हमसे क्यों छिपाई दासी ने कहा मा मैं सब कुछ बता देती तो मेरे बुरे दिन नहीं करते आज मैं दसा माता का बरत करूंगी तथा उनसे गलती की छमायाजना करूंगी अब तो राज माता ने बेटी से पूछा, हमारे जमाई राजा कहाँ हैं, बेटी बोली, वे इसी गाव में किसी तेली के घर खाम कर रहे हैं, अब गाव में उनकी खोच कराई गई, और उन्हें महल में लेकर आए, जमाई राजा को असनान कराया नय वस्त्र पहनाये, और पक अपने राज जाने को कहा दम्यंती के पिता ने खूब सारा धन लाव लसकर हाथी घोड़े आध देकर बेटी जमाई को बिदा गिया रास्ते में वही जगा आए जहां राणी ने मचलियों को भुना था और राजा के हाथ से चील के छप्टा मानने से भोजन जमीन पर आगिरा था तब राजा ने कहा तुमने सोचा होगा कि मैंने अकेले भोजन कर लिया होगा परन्तु चीर ने जप्टा मार कर गिरा दिया था अब राणी ने कहा आपने सोचा होगा कि मैंने मचलिया भून कर अकेले खाली होगी परंत वे तो जीवी थोकर नदी में चली गई थी चलते चलते अब राजा की बहन का गाव आया राजा ने बहन के यहां ख़बर भेजी ख़बर देने वाले से पूछा कि उनके हाल चाल कैसे हैं उसने बताया कि वे बहुत अच्छी दसा में हैं उनके साथ हाथी घोड़े लाओ लसकर हैं यह सुनकर राजा की बहिन मोतियों की थाल सजा कर लाई तभी दम्यंती ने धर्ती माता से प्राथना की और कहा मा आज मेरी अमानत मुझे वापस दे दो यह कहकर उस जगह को खोदा जहां कादा रोटी गार दिया था खोदने पर रोटी तो सोने की और कादा चादी का हो गया यह दोनों चीजे बहन की थाली में डाल दी और आगे चलने की तयारी करने लगी वहाँ से चलकर राजा अपने मित्र के घर पहुची मित्र ने उनका पहले के समान भी खूब आदर सतकार और समान किया रात भी स्राम के लिए उन्हें उसी सयन कच में सुलाया मोर्नी वाली खूटी के हार निगल जाने वाली बात से नीत नहीं आई आधी रात के समय वही मोर्नी वाली खूटी हार उगलने लगी तो राजा ने अपने मित्ट को जगाया तथा रानी ने मित्ट की पत्नी को जगा कर दिखाया आपका हार तो इसने निगल लिया था आपने सोचा होगा कि हार हमने चुराया है दूसरे दी प्राता का नित्य कर्म से निपट कर वहां सेवे चल दिये वे भील राजा के यहां पहु कर अपनी राध्धानी के निकट पहुंचें तो नगर्वासियों ने लाव लसकर के साथ उन्हें आते हुए देखा। सभी ने बहुत प्रसंद होकर उनका स्वागत किया। तथा गाजे-बाजे के साथ उन्हें महल पहुंचाया। राजा का पहले जैसा ठार बाठ हो गया, राजा नल नम्यंती पर दसा माता ने पहले कोब किया, ऐसी किसी पर मत करना, और बाद में जैसी कीपा करीव, ऐसी सब पर करना.